दोस्तों नमस्कार, मैं Dr. Mukesh pancholi आप सबका स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आपके अपने digital platform mukesh pancholi channel पर। दोस्तों आज हम एक टॉपिक को रिवाइज करेंगे मात्र 2 से 3 मिनट में अंदर, जिसका नाम है राजस्थान का भौगोलिक विस्तार, उसका आकार और स्थिति के बारे में। जैसा कि आप सभी लोग जानते हो, राजस्थान का जो आकार है वो पतंगाकार है, पतंग के जैसा है, विषम कोणीय चतुर्भुज जैसा है। राजस्थान के आकार की अगर बात करें तो राजस्थान जो अगर ग्लोब के आधार पर देखें तो उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है राजस्थान। अगर ग्लोब के आधार पर देखें तो उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में है। अगर एशिया महाद्वीप के अनुसार देखें तो दक्षिणी पश्चिम स्थित है और भारत में देखें तो उत्तर पश्चिम में है राजस्थान, उत्तर पश्चिम है। ये तो क्या ग्लोब, एशिया और भारत के साथ। ग्लोब के आधार पर उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है, एशिया के आधार पर दक्षिणी पश्चिमी गोलार्ध में है और भारत में देखें तो उत्तर पश्चिमी स्थिति में। ओके, राजस्थान की अगर बात करें तो राजस्थान की जो अगर बात यहां पर की जाए तो राजस्थान की जो आपकी लंबाई है दोस्तों वो 826 किलोमीटर है और राजस्थान की जो चौड़ाई है दोस्तों वो 869 किलोमीटर है। तो राजस्थान की लंबाई अगर देखें तो दोस्तों यानी उत्तर से दक्षिण की लंबाई है 826, पश्चिम से पूर्व की जो चौड़ाई है वो 869 है, अंतर है 43 किलोमीटर का। अगर दोस्तों यहां देखें उत्तर पश्चिम से देखें, अगर उत्तर पश्चिम से दोस्तों दक्षिण पूर्व की ओर देखें तो 850 किलोमीटर है और यदि उत्तर पूर्व से अगर उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर देखें तो 784 किलोमीटर है। ये तो होगी स्थिति। दोस्तों अगर बात करो राजस्थान अक्षांश की दृष्टि से उत्तरी अक्षांश उत्तरी गोलार्ध में है और राजस्थान देशांतर की दृष्टि से पूर्वी गोलार्ध में है। अगर उत्तर में देखें तो कोणा गांव गंगानगर में आता है, दक्षिण में देखें तो बोरकुंडा गांव कुशलगढ़ तहसील आपका बांसवाड़ा में आता है। अगर पश्चिम की बात करें कटरा गांव सम तहसील जैसलमेर है और पूरब की बात है सिलाना गांव राजाखेड़ा तहसील धौलपुर में है। ओके, किनारे की बात करें दोस्तों, अगर बात करें राजस्थान अक्षांश की दृष्टि से उत्तरी गोलार्ध में है और देशांतर की दृष्टि से पूर्वी गोलार्ध के अंतर्गत आता है। दोस्तों अगर मैं राजस्थान की दोस्तों अगर अक्षांशीय स्थिति का वर्णन करूं तो राजस्थान की अक्षांशीय स्थिति है दोस्तों 30 डिग्री 12 सेकंड उत्तरी अक्षांश से लेकर 23 डिग्री 3 सेकंड उत्तरी अक्षांश। ध्यान रख बच्चे कन्फ्यूजन, उत्तरी अक्षांश से लेकर उत्तरी अक्षांश 30 12 और 23 3 याद रखना। दोनों में अंतर कितना 60 डिग्री 9 सेकंड का अक्षांशीय अंतर है। और अगर देशांतरीय अगर स्थिति देखें तो देशांतर की बात करें तो 69 डिग्री 30 सेकंड अगर आ जाता दोस्तों, ये आ जाएगा आपका कौन सा पूर्वी देशांतर। और इधर देखें तो आ जाएगा दोस्तों 78 डिग्री 17 सेकंड पूर्वी देशांतर। और दोस्तों मध्य यहाँ देशांतर में अंतर है 8 डिग्री 47 सेकंड का, 8 डिग्री 47 सेकंड। मध्यवर्ती अक्षांश दोस्तों, मध्यवर्ती अक्षांश 27 डिग्री उत्तरी अक्षांश है और मध्यवर्ती देशांतर 74 डिग्री पूर्वी देशांतर है। ओके, दोस्तों राजस्थान का जो मध्यवर्ती स्थिति है वहां पर लामपोलाई, लामपोलाई गांव है जो कहां पर है, नागौर के अंतर्गत है। तो यह है दोस्तों राजस्थान की कंप्लीट स्थिति। राजस्थान का विभाजन 74 डिग्री देशांतर की स्थिति में होता है। दोस्तों अगर बात करें तो राजस्थान की स्थिति, आकार और भौगोलिक स्थिति का जानकारी मैंने दी। जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों बेसिकली बच्चों का प्रश्न गलत होता है। I hope दोस्तों इस वीडियो को अगर आप 2-3 बार सुनोगे तो गलत नहीं होगा। गलती कहाँ होती है आपकी, आपको उत्तरी या फिर अक्षांशीय स्थिति, तो अक्षांश स्थिति 30 12 23 3, उत्तरी अक्षांश, उत्तरी अक्षांश, देशांतरी स्थिति 69 30 और आपका 78 17, 78 17 पूर्वी देशांतर। ओके, अंतर तो आप निकाल लोगे दोस्तों। मध्यवर्ती अक्षांश 27 डिग्री उत्तरी अक्षांश है, मध्यवर्ती देशांतर 74 डिग्री देशांतर है। मध्यवर्ती स्थिति लामपोलाई गांव नागौर में आता है। राजस्थान अक्षांश की दृष्टि से, अक्षांश की दृष्टि से उत्तरी गोलार्ध में और देशांतर की दृष्टि से पूर्वी गोलार्ध में, और राजस्थान का विभाजन है 74 डिग्री आपका देशांतर रहता है। ओके, ये आपकी दोस्तों लंबाई आ जाएगी कितनी, 826, चौड़ाई आ जाएगी 869, अंतर का 43 किलोमीटर का। तो दोस्तों आकार है पतंगाकार और विषम कोणीय चतुर्भुज है। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और इसी प्रकार के वीडियो के लिए बने रहे हमारे चैनल पर। आप सबका दिन शुभ रहे। धन्यवाद दोस्तों, thank you so much.